creatine के साइड इफेक्ट होते हैं। creatine ना ही कटिंग में यूज होता है, ना ही गेनिंग में यूज होता है। गन्ने के जूस के साथ भी बहुत ज्यादा रिजल्ट्स मिलते हैं creatine यूज करने वालों को, तो हमारा हेयर लॉस होने लगता है। ये बात सच है भाई। creatine की dosing body weight and muscle mass पे डिपेंड करती है। अगर आप सत्तर किलो के हैं, आपके पास मसल मास ज्यादा है तो तीन ग्राम से काम नहीं चलने वाला। सो गाइस, बस सब कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। स्वागत है आप सब लोगों का आपके अपने favourite channel Vijay fitness nation पर। आज की वीडियो एक ऐसे सप्लीमेंट पर होने वाली है जो कि एक बहुत ही ज्यादा अंडररेटेड सप्लीमेंट है, और वो सप्लीमेंट है creatine. creatine होता है वर्कआउट में हमें थोड़ा हैवी पुश करने में हेल्प करता है। creatine से हमारी स्ट्रेंथ दस से पंद्रह परसेंट बढ़ जाती है, तो हैवी लिफ्टर्स creatine को अपनी स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए यूज करते हैं। creatine जो होता है वो हमारी बॉडी में एटीपी प्रोडक्शन को बढ़ा देता है। एटीपी का मतलब होता है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया होता है बॉडी में, पावर हाउस ऑफ बॉडी, वो अपने अंदर एटीपी बनाता है। वो एटीपी हमें एनर्जी देती है। जो भी हम पावर लिफ्टिंग करते हैं या हैवी वेट उठाते हैं वो सब एटीपी की वजह से ही होता है। जो creatine होता है वो एटीपी की प्रोडक्शन को बढ़ा देता है। ज्यादा साइंस के अंदर नहीं घुसूंगा मैं, जो आपको फॉर्मूला वगैरह बताऊंगा बहुत सारे यूट्यूब चैनल पर आपको वो मिल जाएगा। मैं वीडियो को शॉर्ट एंड सिंपल रखूंगा। creatine के बारे में लोगों के मिसकंसेप्शन बहुत सारे हैं। कई लोगों को लगता है जो creatine है वो कटिंग में यूज होता है, कई लोगों को लगता है creatine है जो वो गेनिंग में यूज होता है। अगर मैं अपनी बात करूं, जब मैं एक बिगिनर था आज से दस साल पहले, उस समय मुझे भी ऐसा लगता था जो creatine है वो कटिंग के लिए यूज होता है, क्योंकि creatine का जो नाम है ना, जो इसके अल्फाबेट्स है C R E A T I N E, वो ऐसा लगता है कि उसमें उससे ही कटिंग आती है। ये मैं कोई हंसी मजाक के उससे नहीं बोल रहा, मैं ये लोगों का एक मिसकंसेप्शन बता रहा हूं जो सबको होता है, मुझे मुझे नहीं था, सबको था। तो मैं आपको बता दूं, creatine ना ही कटिंग में यूज होता है, ना ही गेनिंग में यूज होता है। creatine यूज होता है आपकी स्ट्रेंथ बूस्ट करने के लिए। अब डिपेंड करता है आप उसको कटिंग में यूज कर रहे हैं या आप उसको गेनिंग में यूज कर रहे हैं। आपकी डाइट पर डिपेंड करता है आपकी बॉडी में कटिंग आएगी या गेनिंग आएगी। creatine जो होता है वो बॉडी में थोड़ा वाटर होल्ड करता है। जैसे ही आप creatine ड्रॉप करोगे आपका वाटर लॉस हो जाएगा। creatine फैट नहीं बढ़ाता, उससे गेनिंग नहीं होती, उससे सिर्फ बॉडी में वाटर लेवल बढ़ जाता है। इसलिए मैक्सिमम लोग इसको गेनिंग में यूज करते हैं। वो लोगों का पर्पज है कि उनको किस वे में यूज करना है। creatine से गेनिंग नहीं होगी, लोगों का पर्पज है गेनिंग करना। creatine उसमें बूस्ट करेगा क्योंकि वो बॉडी में वाटर लेवल बढ़ा देगा, आपका थोड़ा वेट बढ़ेगा। कटिंग में भी आप यूज कर सकते हैं, जब आप कैलोरी डेफिसिट डाइट में हैं तो आप कटिंग में भी creatine यूज कर सकते हैं ताकि बॉडी डिहाइड्रेट ना हो। तो ये एक स्मार्ट अप्रोच होती है कि आप इसको कटिंग में यूज कर रहे हैं या गेनिंग में। तो अब मेन सवाल ये आता है कि creatine को किस टाइम ले और कैसे ले और क्या इसकी डोजिंग होनी चाहिए। आज से तीन चार साल पहले creatine की रेकमेंड डोजिंग होती थी फाइव ग्राम पर डे। अब साइंस ज्यादा डेवलप हो चुकी है तो अब रेकमेंड डोज है थ्री ग्राम पर डे, लेकिन ये सिर्फ एक हेल्दी इंडिविजुअल के लिए है। creatine की dosing body weight and muscle mass पे डिपेंड करती है। वो जो तीन ग्राम है, जरूरी नहीं है कि जिन लोगों पे ये एक्सपेरिमेंट हुआ सभी लोग जिम जाते हो ना, वो एक हेल्दी इंडिविजुअल के लिए डोजिंग है। अगर आप साठ किलो के हैं और आपके पास ज्यादा मसल मास नहीं है तो आप तीन ग्राम पर डे ले सकते हैं।
अगर आप 70 किलो के हैं, आपके पास मसल मास ज्यादा है तो तीन ग्राम से काम नहीं चलने वाला। डब्बे के पीछे जो थ्री ग्राम की सर्विंग लिखी हुई होती है, अगर आप वो एक लोगे तो आपको क्रेटिन का इफेक्ट नहीं मिलेगा, क्रेटिन का बेनिफिट नहीं मिलेगा। आपको अपनी डोज बढ़ानी पड़ेगी, आपको पांच या छह ग्राम पर डे करना पड़ेगा। क्रेटिन के बारे में जो दो तीन थ्योरी है वो मैं आपको एक बार बता देता हूं। सबसे पहले लोगों ने सुना होगा कि क्रेटिन को लोड करते हैं, creatine loading बोलते हैं। creatine loading, देखो अगर मैं अपनी पर्सनल बात करूं, मैं क्रेटिन लोड करता हूं। creatine loading होती है जब हम क्रेटिन स्टार्ट करेंगे तो उस टाइम हम क्रेटिन की हैवी डोजिंग लेते हैं पूरे दिन में, और वो हैवी डोजिंग कितनी हो सकती है, पंद्रह से बीस ग्राम पर डे, पंद्रह से बीस ग्राम पर डे, जबकि हम नॉर्मल डेज में करेंगे पांच से छह ग्राम पर डे। अब वो पंद्रह से बीस ग्राम कैसे होती है और वो क्यों होती है जो हम लोडिंग करते हैं, वो इसलिए होती है क्योंकि जब हम लोडिंग करते हैं ना तो वो एक हफ्ते करते हैं। जब हम एक हफ्ते तक लगातार क्रेटिन की हैवी डोजिंग रखेंगे ना तो क्रेटिन हमारी बॉडी में एक सैचुरेशन लेवल तक पहुंच जाएगा, हमारी बॉडी में क्रेटिन प्रॉपर डिजोल्व हो जाएगा और हमें सेम स्ट्रेंथ देगा वो हर दिन। अगर आप पर डे थोड़ा थोड़ा ले रहे हैं तो उसको बॉडी में सैचुरेशन लेवल तक पहुंचने में काफी टाइम लग जाएगा, तो इसलिए हम क्रेटिन की लोडिंग करते हैं और इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। और रही बात आपको पंद्रह से बीस ग्राम क्रेटिन कैसे लेना है वर्कआउट से पहले या बाद में, देखो मैं बताता हूं, इसको थोड़ी थोड़ी डोज में डिवाइड कर लो। जैसे सुबह अगर आप बनाना शेक ले रहे हो तो उसमें आप तीन ग्राम डाल सकते हो, दिन में आप फिर तीन ग्राम ले सकते हो प्रोटीन शेक के साथ, बिफोर वर्कआउट पांच से दस ग्राम ले सकते हैं एंड आफ्टर वर्कआउट फिर आप तीन ग्राम ले सकते हैं। ऐसे आपको छोटी छोटी डोजिंग डिवाइड करनी है क्रेटिन की। अब आपने कर ली क्रेटिन की लोडिंग। वन वीक के बाद आपको अपनी क्रेटिन की डोजिंग अपने बॉडी वेट के अकॉर्डिंग डिसाइड करनी है। ये नहीं कि अगर लिखा हुआ है तीन ग्राम तो तीन ग्राम ही लेनी है, नहीं भाई ऐसे नहीं करते, स्मार्ट अप्रोच रखो। जैसे अगर आपका साठ के जी वेट है तो आप तीन ग्राम पर डे ले सकते हैं आफ्टर लोडिंग। एक हफ्ते की लोडिंग के बाद आप तीन ग्राम पे आ सकते हैं, स्टिक कर सकते हैं तीन ग्राम पे बिफोर वर्कआउट, या फिर आफ्टर वर्कआउट भी ले सकते हैं। वो कोई ऐसे नेसेसरी चीज नहीं है कि आपको पहले ही लेना है। बस पहले लोगे तो उसका एक फायदा ये होगा कि वर्कआउट में वो आपकी थोड़ा एक्स्ट्रा पुश करने में हेल्प करेगा, वरना उसका इफेक्ट सेम ही रहेगा, चाहे पहले ले लो चाहे बाद में ले लो। सो गाइस, वीडियो के बीच में मैं आपको एक बार फ्यूल वन के कॉम्बो ऑफर के बारे में बता देता हूं। बहुत ही तगड़ा कॉम्बो ऑफर लेके आया है फ्यूल वन। एक ही कॉम्बो ऑफर में आपको तीन प्रोडक्ट मिलने वाले हैं। पहला प्रोडक्ट आपका होने वाला है fuel one way max, second product आपका होने वाला है creatine monohydrate, थर्ड प्रोडक्ट आपका होने वाला है डेली मल्टीविटामिन। तो ये एक बहुत ही बढ़िया कॉम्बो ऑफर है, आपको रीजनेबल प्राइसेस में तीनों प्रोडक्ट मिलने वाले हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने ऑफिशियल वेबसाइट लिंक मेंशन कर दिया है ताकि आप लोगों को genuine एंड authentic प्रोडक्ट मिल सके, और साथ ही मैंने discount कोड भी मेंशन किया है, अगर आप discount कोड यूज करोगे तो आपको और ज्यादा discount मिलेगा। अभी मैंने बताया साठ केजी वाला बंदा तीन ग्राम रख सकता है अपनी डोजिंग। सत्तर किलो वाला अगर मसल मास उसके पास ज्यादा है उसको पांच से छह ग्राम क्रेटिन लेना ही पड़ेगा।
अगर 80 किलो वाला बंदा है और उसके बाद मसल मास बहुत सारा है तो उसको 10 ग्राम क्रिएटिन भी लेना पड़ सकता है एक दिन अपने नॉर्मल डेज में। लोडिंग में तो 20-25 ग्राम चलेगा, लेकिन जो उसके नॉर्मल डेज है उसमें 10 ग्राम कम से कम भी चलेगा। तो क्रिएटिन की dosing body weight and muscle mass पे डिपेंड करती है। और जिन लोगों को लगता है क्रिएटिन के बहुत सारे साइड इफेक्ट्स होते हैं, तो मैं अपना पर्सनल ओपिनियन बताऊंगा आप लोगों को, क्रिएटिन के साइड इफेक्ट होते हैं। असल मायने में साइड इफेक्ट है वो है हेयर लॉस। साइंटिस्ट ने जब इस पर रिसर्च की तो 100 लोगों को लिया, 100 में से अगर इक्यावन लोगों के बाल नहीं झड़े तो उन्होंने वही हमारी थ्योरी बना दी कि इससे बाल नहीं झड़ते। बाकी 49 के बेशक बाल झड़ गए हो, उसको नहीं माना जाएगा, उसको काउंट नहीं किया जाएगा। जो इक्यावन लोगों का रिजल्ट है ना, वो थ्योरी बन गई। तो मैं बताता हूं, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बताता हूं, या मैंने जितने भी अपने क्लाइंट्स को क्रिएटिन यूज कराया है या खुद भी किया है, जब हम क्रिएटिन को 25 से 30 दिन से ज्यादा लगातार लेने लगते हैं तो हमारा हेयर लॉस होने लगता है। ये बात सच है भाई। बहुत सारे चैनल आपको ऐसे मिल जाएंगे जो कहेंगे कि नहीं क्रिएटिन का कोई लॉस नहीं होता, क्रिएटिन का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। होता है भाई, इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल ये चीजें डिपेंड करती है कि आपको कौन सी चीज सूट करेगी कौन सी नहीं करेगी। तो ज्यादातर लोगों का हेयर लॉस होने लगता है क्रिएटिन से। और हाँ, जो ये बोलते हैं कि क्रिएटिन से किडनी खराब हो जाती है, वो एक मिसकंसेप्शन है। क्रिएटिन से किडनी खराब नहीं होती। और ऐसा नहीं है कि अगर क्रिएटिन से जो आपका हेयर लॉस हुआ है वो परमानेंट हेयर लॉस होता है, नहीं। जैसे ही आप क्रिएटिन बंद करोगे आपका हेयर लॉस रुक जाएगा। अभी इसको यूज करने की टेक्निक बता देता हूं आपको। करना क्या है, 20 दिन यूज करो, 7-8 दिन का गैप करो, फिर 20 दिन यूज करो, 7-8 दिन का गैप करो। ऐसे इसको अल्टरनेट साइकिल में यूज कर सकते हैं आप। आप इसकी साइकिल चला सकते हैं 20-20 दिन की, 20 दिन ऑन 7 दिन ऑफ, 20 दिन ऑन 7 दिन ऑफ। एक लास्ट प्रो टिप जो कि बहुत लोग लैक करते हैं, लोगों को पता नहीं इस चीज के बारे में, वो क्या करते हैं, क्रिएटिन को पानी में स्टीयर करके पी जाते हैं। क्रिएटिन को कभी अकेले नहीं पीते। अकेले इन द सेंस अपने दोस्तों के साथ वाली बात नहीं करा मैं, मतलब उसको स्टैक करते हैं। स्टैक किसके साथ करते हैं, कार्ब्स के साथ। जब आप क्रिएटिन को कार्ब्स के साथ लोगे ना तो आपकी बॉडी में क्रिएटिन एब्जॉर्प्शन बढ़ जाएगी। अगर आप सिर्फ क्रिएटिन पी रहे हैं तो वो बॉडी में डिजोल्व नहीं होगा भाई जल्दी से, वो आपको उतने रिजल्ट नहीं दे पाएगा जितना वो दे सकता है। तो आपको उसको कार्ब्स के साथ स्टैक करना है। और कार्ब्स का सबसे सिंपल सोर्स क्या होता है, ग्लूकोज। ग्लूकोज की 3 से 4 चम्मच 5 से 6 ग्राम क्रिएटिन के साथ वर्कआउट से पहले एक गिलास पानी में 240 एमएल पानी में स्टीयर करके आपको वर्कआउट से 20 मिनट पहले लेना है। अगर आप ऐसा करोगे तो आपको उसी दिन अपने वर्कआउट में आपकी स्ट्रेंथ का पता चल जाएगा, स्ट्रेंथ बहुत बड़ी मिलेगी, क्योंकि जो आपने वर्कआउट से पहले 20 मिनट का गैप लिया ना और आपने उसको ग्लूकोज के साथ स्टैक किया है, क्रिएटिन की एब्जॉर्प्शन बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, क्रिएटिन के रिजल्ट फास्ट हो जाते हैं। और एक और प्रो टिप बताऊंगा, क्रिएटिन को आप गन्ने के जूस के साथ भी ले सकते हैं। गन्ने का जूस इसलिए क्योंकि उसमें शुगर बहुत ज्यादा है। क्रिएटिन का कॉम्बिनेशन शुगर के साथ भी होता है और कार्ब्स के साथ भी होता है।
गन्ने के जूस के साथ भी बहुत ज्यादा रिजल्ट्स मिलते हैं क्रिएटिन यूज करने वालों को। सो गाइज ये थी आज की वीडियो स्पेशल क्रिएटिन के बारे में। बहुत छोटी वीडियो में शॉर्ट में निपटा दिया मैंने और चीजों को सिंपल रखने की ट्राई किया है। जैसे मैं बिगनर्स लोगों के लिए वीडियोस बना रहा हूं, ये वीडियोस भी उन्हीं में से एक थी। आशा करता हूं आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी और जिनको अच्छी लगी होगी वो लाइक कर सकते हैं, जिनको अच्छी नहीं लगी वो वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं, ताकि मुझे पता चलता रहे कि आप लोगों के लिए चीजें काम आ भी रही है या नहीं आ रही। सो गाइज अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी है तो आप अपने उन दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना जिनको आपको लगता है कि उनको क्रिएटिन के बारे में बहुत सारे मिसकंसेप्शन है, ताकि उनका डाउट दूर हो सके। So guys take care, love you all.